नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बढ़िया होंगे। आज की क्लास एक खास क्लास है। कल मैंने एक बैच लॉन्च किया, speed mantra mock class. काफी बच्चे ये सोच रहे हैं कि ये क्या है, speed mantra mock class. Mock class क्या होता है, पहले ना मैं आपको यही समझाना चाह रहा हूं, ठीक है। देखिए, एक नया इनोवेशन है mock class, आने वाले टाइम में आपको बहुत चर्चित मिलेगा ये, अभी तक कहीं नहीं है। मॉक टेस्ट है सब जगह, ठीक है। प्रैक्टिस बैच भी है, प्रैक्टिस बैच में भी और mock class में बहुत फर्क होता है। प्रैक्टिस बैच अगर आप देखें, वहाँ टीचर एक एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कराता है, आपकी इन्वॉल्वमेंट कम रहती है उसके अंदर। जैसे आज की क्लास आप देखेंगे, आज की क्लास में मैंने एक पेपर लिया है, उसे मैं मॉक की तरह ही सॉल्व कराऊंगा, mock class ही लेंगे, ठीक है। और आप ये देखेंगे कि mock class में, प्रैक्टिस बैच में, फाउंडेशन बैच में क्या अंतर है, ठीक है। अलग अलग चीज़ें देखिए, फाउंडेशन बैच बेसिक कराता है आपका, प्रैक्टिस बैच आपको बहुत मिल जाएंगे मार्केट में। mock class क्या है? mock class एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर आप कोई भी बच्चा आता है, क्लास के सामने बैठता है, सामने मैं खड़ा हूं आपके, मैं एक एक करके क्वेश्चन कराता हूं और स्पीड मेरी वही रहती है जो मेरी एग्जाम में रहनी चाहिए किसी बच्चे की। और सामने वाला बच्चा भी उसी नज़र से देख रहा है कि मैं एक मॉक में बैठा हूं और मेरे को जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व करना है। और अगर वो नहीं कर पाता है तो वो देखता है कि सामने जो अध्यापक क्वेश्चन कर रहा है वो कितनी जल्दी उसे सॉल्व कर पा रहा है और आपको भी वो चीज़ कैसे अडेप्ट करनी है, क्या क्या चीज़ें आपको अपने पेपर में लेके जानी चाहिए, क्या क्या चीज़ें नहीं लेके जानी चाहिए, वो सारी आप यहाँ पर विजुअलाइज कर पा रहे हैं, ठीक है। तो mock class एक नई चीज़ है जो आपको एग्जाम के लिए पूरी तरीके से तैयार करती है। मॉक टेस्ट में तो उतर जाते हैं, पर मॉक टेस्ट से पहले कभी देखिए, mock class ऐसा कोई वर्ड या कोई चीज़ डिक्शनरी में नहीं लिखी, मैंने ये नेम अपने आप ही दिया है इसे, ठीक है। वो इसलिए दिया है क्योंकि मैं एक बात समझ सकता हूँ क्या, कि बच्चे क्या करते हैं, कभी भी ना पूरा सिलेबस करने के बाद कभी खुद ट्राई नहीं करते कि वे दस क्वेश्चन लिखें, चलो अब हम टाइम के हिसाब से देखते हैं कौन सा क्वेश्चन कितनी जल्दी जल्दी हम कर पा रहे हैं। अपने आप को एसेस नहीं करते, अपनी परफॉर्मेंस को कैलकुलेट नहीं करते कि क्या हम वाकई में पेपर के लिए तैयार हैं या फिर हमें केवल कंटेंट बनाना आता है। वो क्या करते हैं, केवल कंटेंट बना लिया, अब उन्हें लगता है पेपर की तैयारी हो गई उनकी, अब सीधा मॉक टेस्ट में चले जाते हैं। मॉक टेस्ट में नंबर नहीं बन पाते क्योंकि उन्होंने स्पीड पे काम ही नहीं किया। उन्हें आता सब कुछ है पर स्पीड नहीं बन पाती, ठीक है। तो ये दिक्कत है, इस प्रॉब्लम का मैंने सोल्यूशन निकाला है और मेरा दावा है जो बच्चा ये mock class कर लेगा 7000 प्लस क्वेश्चन का मैंने ये बैच निकाला, जिसका नाम speed mantra था, ठीक है। अगर कोई बच्चा इसे कर लेता है तो डेफिनेट है कि उसकी स्पीड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी, क्योंकि इसके अंदर सबसे ज्यादा बड़ी बात है जो एक्टिव रोल है वो टीचर का नहीं है, एक्टिव रोल स्टूडेंट का ज्यादा है, ठीक है। यहाँ बच्चा खुद पार्टिसिपेट कर रहा है, खुद उतर रहा है वो मैदान में। जैसे मॉक टेस्ट में होता है, मॉक टेस्ट में आप पढ़ के जाते हैं ना, पूरी तैयारी कर ली, अब टीचर पीछे हो गया, अब आप हैं आगे, अब आपको परफॉर्म करना है। यहाँ पर फर्क इतना है कि आप भी एक्टिव हैं, स्टूडेंट का एक्टिव रोल है। ये डिफ्रेंशिएट करता है इसे प्रैक्टिस बैच से। प्रैक्टिस बैच में क्या होता है, प्रैक्टिस कराते हैं टीचर, सॉल्यूशन पूरा बनवाते हैं। यहाँ मैं सॉल्यूशन भी पूरा नहीं बनवाऊंगा आपको, मुझे जहां लगेगा ये सॉल्यूशन बड़ा मैं कहूंगा छोड़ दो। ज्यादातर क्वेश्चन का मैं कोशिश करूंगा बिना पेन के आंसर आए, यानी पूरी तरीके से जो बच्चा एग्जाम में उतरने वाला है केवल उन्हीं के लिए mock class है जिन्होंने पूरा फाउंडेशन अच्छे से कर रखा है। अगर आप पहली बार तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए नहीं है कि आपको बेस तो पता नहीं, पर आपने देखा mock class सर ने लॉन्च करी और बहुत सस्ती लॉन्च करी है, सस्ता देख के आपने खरीद लिया बैच, किसी काम का नहीं है अगर आपने पहले से बेसिक नहीं पढ़ रखा है, ठीक है। तो आप सबसे यही कहूंगा जो भी बच्चा ये क्लास लेता है सबसे पहले उसका बेसिक अच्छा होना चाहिए। अगर उसका एग्जाम 2022 में है और वो चाहता है बहुत अच्छी स्पीड हो तो 100% फ्रूटफुल है, 100% आपकी स्पीड बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा। चलिए ये तो हो गई बातें, ये मैंने आपको बता दिया mock class होता क्या है। आइए अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। एक पेपर मैंने लिया है रेलवे का, क्योंकि रेलवे का ट्रेंड चल रहा है। एक मामूली से पेपर में मैं आपको एग्जाम्पल देने वाला हूं ये, ठीक है, कि आपको किस तरीके से करना है। अब देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, पच्चीस रुपए का खरीदा, तीस रुपए का बेचा, फायदा कितना। हमें ये देखना है पच्चीस पे तीस, पच्चीस पे पांच का फायदा, पांच बटे पच्चीस, एक बटा पांच यानी बीस परसेंट, बीस परसेंट मेरा आंसर हो गया, ए ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। अब आप ये देखिए कि आप इस क्वेश्चन को करते तो कितना लिखते, कितने समय में करते, ठीक है, आपको ये देखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है मेरे सामने ये, एक सौ उनहत्तर रुपए की राशि को इस अनुपात में बांटिए कि बताइए वो राशि कितनी कितनी होगी, ठीक है। अब मैं आपकी जगह देखिए, एक बच्चा है वो पूरा सॉल्यूशन बना रहा है, छह पांच ग्यारह दो तेरह, तेरह की वैल्यू ये हो गई, इसकी ये हो गई। मैं आपकी जगह होता, मैंने बेसिक पढ़ रखा, मैं दो पाँच छह चेक करता, क्या ये दो अनुपात पाँच है? नहीं। दो अनुपात पाँच है? नहीं। दो अनुपात पाँच है? नहीं। दो अनुपात पाँच है, बिल्कुल है, तो बी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। तो मॉक टेस्ट में भी जो रिक्वायरमेंट होती है ना वो ये होती है, पर हम करते नहीं है। हम ये करते हैं छह पाँच ग्यारह और दो तेरह, तेरह की वैल्यू वन सिक्सटी नाइन आ गई, यानी तेरह गुना, ठीक है। फिर आप दो की वैल्यू निकालते हैं छब्बीस आ गई, फिर आप निकालते हैं पांच की वैल्यू, फिर पैंसठ आ गई, और जब तक पूरा आंसर नहीं आता आंसर मार्क नहीं करते हैं।
तो ये मॉक क्लासेज हैं, इसीलिए अलग है कि यहाँ पर मैंने सॉल्यूशन इसी तरीके से कराए, डिटेल सॉल्यूशन नहीं कराए हैं, ठीक है। मैं बार बार बोल रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, एग्जाम ओरिएंटेड सॉल्यूशन रखे हमने। टेलीफोन बिल की कीमत साढ़े पैंतीस रुपए है, तीन मिनट बीस सेकंड की, आपको बताना है पांच मिनट तीस सेकंड की। देखिए ध्यान से, बहुत ध्यान से देखना है सभी को। तीन मिनट बीस सेकंड यानी दो सौ सेकंड, पांच मिनट तीस सेकंड यानी तीन सौ तीस सेकंड, ठीक है। और इसकी वैल्यू कितनी है, पैंतीस रुपए पचास पैसे। इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, ठीक है, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। अब क्वेश्चन तो आसान नहीं है, मेरे को तो देखते ही पता लग रहा है कि लीव करना चाहिए यहाँ मेरे को। मैं इस क्वेश्चन को लीव कर दूंगा। ये मुझे कैसे पता लग रहा है, ये मैं आपको लगातार सिखा रहा हूं इसके अंदर, इस मॉक क्लासेस के अंदर। मैंने आपको ये लिख के तो दिखाया, मैं आपकी जगह होता तो लिखता भी नहीं। लीव करने का मतलब जब बनता है जब आप बिना लिखे करें। बिना लिखे यानी मैंने क्वेश्चन पढ़ा, क्वेश्चन देख के मेरे को सबसे पहली चीज जो ये बता रही है कि इस क्वेश्चन को लीव करना चाहिए, वो क्या है, सबसे पहले राउंड अप लिखा है। चलिए राउंड अप का मतलब है अप्रोक्सीमेट आंसर, ठीक है। ये देख के मैं लीव कर देता, पर मैंने, मेरा मन कहता है कि अगर ऑप्शन दूर दूर है तो मेरे को लीव नहीं करना चाहिए। ये एग्जाम की साइकोलॉजी होती है, एग्जाम में ये सोच के जाना पड़ता है, ये सब सिखाया मैंने इसमें। अब मैं देखता हूँ ये जो चार ऑप्शन है ये इतने करीब करीब हैं, ये अपने आप ही बोल रहे हैं कि भाई आप आखिर में कैलकुलेशन में फंस जाओगे। तो दो चीजों ने मेरे को बताया यहाँ पर क्वेश्चन पढ़ते ही कि मेरे को लीव करना है। पहला राउंड ऑफ है, दूसरा है बिल्कुल पास पास के ऑप्शन। मैं इस क्वेश्चन को लीव करूंगा, लास्ट में सॉल्व करूंगा और कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, ठीक है, और कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ये, ये बारह अठारह उन्नीस नहीं है, बीस है यहाँ पर, ठीक है, बीस लिखा है मेरे सामने, बारह अठारह बीस। चौथा प्रपोर्शन निकालना है। अब कई बच्चे क्या करते हैं, इसमें लिखना शुरू कर देते हैं बारह बटे अट्ठारह बराबर हो गया, वही क्लास वाली थ्योरी लगानी शुरू कर देते हैं, ये कितने के बराबर आएगा, ठीक है, और फिर काटते हैं, फिर आंसर निकालते हैं। ये नहीं करना है। इस मॉक क्लासेस में मैंने जो सॉल्यूशन डिस्कस करे हैं वो ऐसे ही करे हैं। मैंने ये देखा कि बारह का अट्ठारह कितना है, डेढ़ गुना, तो बीस का डेढ़ गुना कितना हो जाता है, तीस हो जाता है, तो तीस मेरा आंसर आ जाएगा, ए ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। अब किसी बच्चे ने मेरे से बोला कि सर मेरे को तो डेढ़ गुना नजर नहीं आया। मैंने आपसे बोला आपको डेढ़ गुना नजर नहीं आया, आपको अनुपात नजर आया है? आप इसका अनुपात देखिए कितना है, दो तीन, इसका क्या आएगा, इसका भी दो तीन आएगा, तो ये बीस है तो अगला तीस आ जाएगा, तीस आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। कितने लोगों को मेरी बात समझ आ रही है, जल्दी से बताइए, जल्दी से, फिर मैं आगे बढ़ूंगा।
अगला क्वेश्चन है मेरे सामने ये, क्वेश्चन सभी को आता है सॉल्व करना, पर मेन बात है क्या आपने अपने आप को इस स्तर पे लाए हैं, क्या अपने आप को इस तरीके से चेक किया है कभी? मैंने देखा 0.2 है, 4 है, 3.24 है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, ये दो प्लेस डेसिमल है, ये एक प्लेस डेसिमल है, दो से काटूंगा दो आ जाएगा, यहाँ पर नीचे 50 आ जाएगा, 324 बटे पचास यानी एक सौ बासठ बटे पच्चीस, ये मेरा आंसर हो गया, यानी बी ऑप्शन मेरा आंसर आ गया। देखता हूं कितने लोगों ने आंसर किया है, बी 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 बी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। दोबारा से देखिए, 648, तीन गलत कर दिया आंसर, आंसर ये आएगा, डी आएगा। दो से काटते हैं दो आएगा, ठीक है। दो का मतलब कितना हो गया 648, 648 मेरे को कहां नजर आएगा, 648 बटे 100, जो मेरे को यहां नजर आ रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक बार दोबारा से चेक कर लेता हूं मैं, ध्यान से देखिएगा, एक बार दोबारा से चेक कर लेते हैं। देखिए 324 मुझे नजर आ रहा है, 324 का दो गुना 648, 648 बटे 100, तो सही करा था यार मैंने, बिल्कुल सही किया था, आपने गलत करा है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक दुकान, देखिए ये क्वेश्चन मेरे सामने है, आप में से बहुत बच्चों को आता है, पर क्या सीधा देख के आंसर मार्क कर रहे हैं? जल्दी से बताइए अगर सीधा देख के आंसर कर रहे हैं तो। इस पूरे mock class में मैंने इसी तरीके से सिखाया है कि आपको क्वेश्चन देख के जल्दी से आंसर मार्क करना है, और जो बड़े क्वेश्चन है उन्हें छोड़ने की आदत हो, लास्ट में कैलकुलेट करना है। जैसे कि मैं देख रहा हूँ 15% की चीटिंग होती है खरीदते वक्त और बेचते वक्त। बेसिकली एग्जामिनर का मतलब यह है खरीदते वक्त 15% का फायदा, बेचते वक्त 15% का फायदा। नेट फायदा कितना हो गया, 15 प्लस 15 प्लस 15 इंटू पंद्रह बटा सौ, तो बत्तीस पॉइंट दो पांच आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। देखता हूं कितने लोगों ने बी ऑप्शन आंसर किया है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है ये, वॉल्यूम निकालना है राइट सर्कुलर सिलेंडर का। ये रेलवे का सीबीटी टू का एक पेपर है जिसे मैं mock class के फॉर्म में लाया हूं, ध्यान से देखिए। वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच. हमें एक बात पता है, पाई आर स्क्वायर एच जब भी सॉल्व करते हैं 11 का मल्टीपल आता है ऊपर। ऊपर 11 का मल्टीपल कहां पर है? यहां तो नहीं है, यहां पर भी है, यहां पर भी है, यहां पर भी है, ठीक है, तीनों ऑप्शन में है। जब आप आर स्क्वायर एच करते हैं तो नीचे 7 ही आएगा, और नीचे अगर 7 आएगा तो नीचे 7 इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें है तो सही पर इसमें नीचे 3 भी है। देखिए ध्यान से बात समझिए, मैं अगर ये सॉल्व करना चाहता हूं pi R square into H, बात समझना, ऊपर 11 नीचे 7, यहां पर और यहां पर, क्या नीचे 3 आएगा? इसमें 3 है, नहीं आएगा, कट गया। अगला देखिए, अब मुझे ये सॉल्व करना है, बहुत ध्यान से देखना, अब मुझे ये सॉल्व करना है एक सौ अड़सठ माइनस तिरसठ डिवाइड बाई ये, अगर मैं 168 रखता हूं यहां पर, ठीक है, बहुत ध्यान से देखना है सभी लोगों को। अगर मैं 168 रखता हूं यहां पर तो ये कितनी बारी में जाएगा? ये छह बारी में गया, ये तीन बारी में गया, तिरसठ माइनस तिरसठ जीरो आंसर हो गया। तो बी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। अब आप कहेंगे सर ये तिरसठ बारी में कैसे गया, मुझे नहीं पता लगा ये तिरसठ बारी में कैसे गया। मैं सही बात बताऊं आपको, मुझे क्या पता लगा, 10584 डिवाइड बाय 168 है, माइनस सिक्सटी थ्री। मुझे एक बात पता लग रही है, नीचे 500 नहीं आएगा क्योंकि 5 है ही नहीं तो आएगा कहां से। तो ये भी गया और ये भी गया। नंबरों को समझना सीखिए। जब इसमें भी 5 नहीं है, इसमें भी 5 नहीं है, तो आंसर में 5 कहां से आएगा, पहली बात ये। फिर मैं आगे बढ़ता हूं। अब मैंने एक बात देखी कि अगर मैं इसे सॉल्व करता हूं तो इसकी आखिरी संख्या 3 आने वाली है, आठ तीन चौबीस होता है, और 3 में से 3 घटाऊंगा तो मैं 0 आंसर आएगा। तो मैंने पूरा डिवाइड नहीं किया था, मैंने इस तरीके से देखा था, इस तरीके से मैंने 0 आंसर मार्क किया था। ठीक है, बिल्कुल लाइव है भाई, ये बैच आपका रिकॉर्डेड है, ये आपका लाइव क्लास का डेमो है। ठीक है, mock class का असेंडिंग ऑर्डर बताना है। अब देखते ही रिएक्ट करना है। 0.3 मेरे दिमाग में पता है क्या आता है, जब मैं इन सब चीजों को देखता हूं सबसे पहले परसेंटेज आती है। 0.3 का मतलब होता है 30%, इसका मतलब कितना हो गया 28%, इसका मतलब 44। ध्यान है परसेंटेज में कन्वर्ट करिए, लिखना नहीं है आपको। 30 28 44, तो सबसे पहले 28 आएगा, फिर 30 आएगा, फिर 44 आएगा। 28 30 44 कहां पर है, सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। तो ये mock class के मॉक सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन नहीं है ये, ये पेपर के हिसाब से सॉल्यूशन है। ये पूरा लिखित सॉल्यूशन नहीं है, पूरा बेसिक से सॉल्यूशन नहीं है। बेसिक मुझे अच्छे से आता है, पूरी तैयारी मैंने कर ली, पेपर में स्पीड बढ़ानी है। कितने लोगों को मेरी ये बात समझ आई है, जल्दी से एमजी टाइप करिए जल्दी से, फिर आगे बढ़ेंगे। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, 200 बच्चे हैं, 2/5 लड़के हैं। क्वेश्चन बहुत आसान है, 40% लड़के हैं, बच्चे कितने, 60% लड़कियां बची, 60% कितना होता है, छह दूनी बारह यानी 120। सी ऑप्शन मेरा सीधा आंसर आना चाहिए, सी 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 सी। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, साइन एक्स की वैल्यू चार बटे पांच है, sec x plus tan x बताना है। अब ध्यान से देखिए, टेन एक्स का मतलब है साइन अपॉन कॉस, ठीक है, और कॉस क्या आएगा आपका तीन बटे पांच, तो ये कितना आ गया पांच बटे तीन, ठीक है। और टेन एक्स का मतलब है साइन अपॉन कॉस, साइन में चार है कॉस में तीन होगा, तो नौ बटा तीन यानी तीन आंसर हो गया, सी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। अब आप ये देखिए मॉक सॉल्यूशन है, मैंने लिखा किस तरीके से, सारी चीज दिमाग में करी है मैंने। साइन ये है तो कॉस मेरे दिमाग में आया तीन बटे पांच, उसका उल्टा किया पांच बटे तीन, टेन में साइन और कॉस आता है, चार ऊपर तीन नीचे, तीन और तीन के तीन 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 हो गया, पांच और चार नौ हो गया, नौ बटा तीन तीन आंसर हो गया। स्टेप काटा है मैंने यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखिए, एक टाउन में 5000 लोग हैं जिसमें से 1200 कोई भी न्यूज़पेपर नहीं लेते हैं, 3800 लोग न्यूज़पेपर लेते हैं, ठीक है। 2700 इंडियन एक्सप्रेस और 1800 हिंदू। आपको बताना है इंडियन एक्सप्रेस कितने लेते हैं। देखिए कितने बच-, कितने लोग थे, 5000। अब ये मेरे को दिमाग में ही क्लियर होना चाहिए, 5000 अगर लोग हैं, 1200 अगर कोई भी नहीं लेते हैं, ठीक है, तो 5000 में से 1200 गया, 3800 लोग। 3800 लोग वो हैं जो दोनों न्यूज़पेपर में से कोई ना कोई न्यूज़पेपर लेते ही लेते हैं, ठीक है। अब अगर मैं देखूं 2700 और 1800 कितना हो गया, 4500 हो गया। ये तो टोटल मिला के 4500 लोग आ गए, पर होने चाहिए कितने, 3800। तो 4500 में से 3800 गया तो कितना आया, 700 आ गया। 700 लोग वो हैं जो दोनों न्यूज़पेपर लेते हैं, बीच वाला पार्ट। आपको क्या बताना है, इंडियन एक्सप्रेस कितने लेते हैं, पहले वाला। तो अगर मैं 2700 में से 700 घटाता हूं तो 2000 आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। इसको आप वेन डायग्राम बना के करते हैं, पर क्वेश्चन मामूली है इसलिए मैंने वेन डायग्राम बना के नहीं किया। आप इस तरीके से करते हैं कि 5000 में से 1200 गया पहले तो 3800 आ गया, ठीक है, और 3800 को किसमें से घटाया, 2800 और 1700, 4500 में से, तो 4500 में से मैंने घटाया तो 700 आ गया, 700 बीच वाली राशि आ गई, तो ये 2000 होगा तभी तो 2700 बनेगा, ठीक है। और दूसरे वाला कितना था, 1800, 1800 का मतलब है ये 1100 होगा। उसने पूछा है आपसे केवल ये पढ़ने वाले, ठीक है, तो वो 2000 हो गए, ये पढ़ने वाले 1100 हो गए, दोनों वाले 700 हो गए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी में दूसरा क्वेश्चन है, कितने लोगों ने दोनों न्यूज़पेपर सब्सक्राइब करे, वो 700 आ गया, बीच वाला पार्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्लास में भी मैंने स्पीड का खास ध्यान रखा है, क्लास इसी फ्लो में चली है, एक घंटे में 35 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन जो बैच मैंने लॉन्च किया है, ठीक है। 14,000 रुपए की राशि इन्वेस्ट करी गई एफडी में, तो आपको ये बताना है मेच्योरिटी पे वो कितनी देगी। यदि 20% प्रति वर्ष कंपाउंड इंटरेस्ट 6 महीने पे हिसाब से बताना है, क्वार्टरली अगर लागू है, क्वार्टरली रेट कितनी हो गई 5%, और 6 महीने का मतलब है 2 बार लगेगी, यानी 10.25। तो 14,000 की राशि है और 10.25% मेरा ब्याज है, ठीक है। तो ये मेरे को कैलकुलेट करना है। अब आपको क्या लग रहा है आप किस तरीके से निकालते? मैं आपकी जगह होता तो मैं ये देखता 5 2 7 2 9, 9 का मल्टीपल, 9 का मल्टीपल कहाँ आ रहा है, 5 4 9 7 3 10 1 11, यहाँ नहीं आ रहा, यहाँ 11 आ गया तो यहाँ 12 आ जाएगा, ग्यारह आ गया तो यहाँ दस आ जाएगा, दस यहाँ आ गया तो नौ यहाँ आ जाएगा, नौ का मल्टीपल ये रहा, डी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। आप कोई भी बच्चा बिना कैलकुलेशन के इसे नहीं कर पाएगा अगर वो इसे ऑप्शन से नहीं करता है। अदरवाइज क्या होगा, आप लिखेंगे चौदह हजार की राशि है, चलो भाई पांच परसेंट निकालना है, पांच परसेंट अगर निकालते हैं सात सौ, फिर पांच परसेंट निकालते हैं सात सौ, फिर पांच परसेंट निकालते हैं पैंतीस, फिर आप जोड़ेंगे फिर आंसर करेंगे। यहाँ पर भी एक चीज बताऊंगा, आप अगर चाहें तो अपना समय यहाँ पर भी बचा सकते हैं, केवल आखिरी संख्या देख लेना, पांच आ रही है जो सब में अलग है, तो इसी से आंसर कर सकते हैं, कुछ दो तीन सेकंड का समय जरूर बचेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ये, इसका मीन निकालना है। अब मीन निकालना है तो कोई ट्रिक तो हो ही नहीं सकती, ठीक है, सीधा काम ही करना पड़ेगा, कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए। ग्यारह, चौदह, पंद्रह, बाईस, छब्बीस, सत्ताईस, इकतीस और चार पैंतीस, पैंतीस हो गए और कितनी टर्म है दस, पैंतीस बटे दस यानी साढ़े तीन, साढ़े तीन का मतलब है बी ऑप्शन। आगे आते हैं, अट्ठारह आदमी शिप को एक, यदि 18 पुरुष एक जलयान के मॉडल को सात दिनों में निर्माण बनाते हो तभी इस मॉडल को 15 पुरुष तैयार तैयार करने में कितना समय लगेगा। 18 इंटू सात बटे पंद्रह, मेरा गणित ये कहता है 18 इंटू सात बटे पंद्रह, मेरे को ये सॉल्व करना है, ये मैंने आपके लिए लिखा है, मैं नहीं लिखता, मैं ये देखता, मेरे को पता है अट्ठारह इंटू सात बटे पंद्रह आएगा तो सात का मल्टीपल आना चाहिए ऊपर। क्या ये सात से भाग हो रहा है? नहीं। क्या ये हो रहा है? नहीं। क्या ये हो रहा है? नहीं। ये सात से भाग हो रहा है, इसलिए सी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। पूरा कैलकुलेशन मैं यहां भी नहीं करता, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रोडक्ट है दो संख्या का इतना, एलसीएम है इतना, एचसीएफ कितना होगा। अब एचसीएफ निकालने के लिए क्या किया जाता है, इसे छियानवे से भाग कर देंगे आप, केवल ये करेंगे लास्ट में जीरो आएगा। पहली बात तो थ्री थ्री सिक्स जीरो है, डिवाइड बाय नाइन्टी सिक्स करना है आपको, तो जो आंसर आएगा या तो उसमें पांच होना चाहिए या जीरो होना चाहिए। तो पांच आपको नजर आ रहा है एक ऑप्शन में, ये रहा ये ऑप्शन, ये मेरा आंसर हो जाएगा। केवल पांच देखें, ठीक है। तो ये पूरे बैच में हमने ये ऐसे ही किया है, ठीक है। हमने ये ही देखा है कि आंसर जल्दी कैसे मार्क करना है। अब एक बच्चा है जो ये चीज देख रहा है, दूसरा बच्चा पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है, उसे वक्त लगेगा ही लगेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फुटबॉल टीम टूर्नामेंट खेले गए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा मैच जीते गए, मैच हारे गए, टोटल मैच प्लेड। आइए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, what percentage of matches did the team win overall? Overall कितने परसेंट मैचेस उसने जीते, ठीक है।
ओवरऑल अगर आप देखें तो कितने मैच खेले गए? 16, 23, 32 और 18, 50। 50 में से जीते कितने? 10, 10, 20 और 9, 29। 50 में से 29 यानी अट्ठावन परसेंट। उनतीस देखते ही अट्ठावन परसेंट आ गया, ये आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन, कौन सी टूर्नामेंट सबसे बेस्ट रहा टीम के लिए? पहला, तीसरा, चौथा, पांचवा। मैं नजर इस पे मारूंगा, पहला, तीसरा, चौथा, पांचवा। औरों पे मैं नजर भी नहीं मारूंगा क्योंकि ऑप्शन में नहीं है, थोड़ा दिमाग भी लगाना है। आठ में से पांच, सात में से पांच, ये ज्यादा बढ़िया है। नौ में से छह, फिर भी ये ज्यादा बढ़िया है, ठीक है। और छह में से चार, तो ये हो गया आपका, फिर भी ये ज्यादा बढ़िया है। तो सात में से पांच वाला ज्यादा बढ़िया रहेगा, ये मेरा आंसर हो जाएगा। सात में से पांच वाला यानी थर्ड, ये आंसर हो गया। क्योंकि पांच बटे सात अगर एक बटा सात करें तो चौदह परसेंट हो जाता है लगभग, चौदह पंजे सत्तर परसेंट। तो मैंने उससे कैलकुलेट किया। फिर मैंने आगे देखा कि जो बाकी नंबर है ये छह बटा नौ, दो बटा तीन हो गया, छियासठ परसेंट। चार बटा छह, ये भी दो बटा तीन हो गया, फिर से छियासठ परसेंट। पहला देखा पांच बटे आठ, एक बटा आठ होता है साढ़े बारह परसेंट, इंटू पांच करूंगा साढ़े बासठ परसेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कितनी टीम जीती ड्यूरिंग द ईयर? कुल कितने मैच जीते? उनतीस मैच जीते, अभी हमने निकाला है। आगे बढ़ते हैं, सबसे बेकार कौन सा टूर्नामेंट रहा? दूसरा, पांचवा, छठा, सातवां। दूसरा, पांचवा, छठा, सातवां। अब मैं वही देखूंगा जो मेरे से पूछे हैं। दूसरा, पांचवा, छठा, सातवां, ठीक है। दूसरे का मैंने परसेंट निकाला फिफ्टी परसेंट। पांचवा देखते हैं फिफ्टी से ज्यादा है, छठा देखते हैं फिफ्टी है, सातवां देखते हैं फिफ्टी से कम है, तो सातवां आ गया, तो ये मेरा आंसर हो गया सेवंथ, ए ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, मिसेस विजय टोटल नौ घंटे पचास मिनट लगते हैं पैदल चलने में और वापस आने में, ठीक है। She could walk both ways, नहीं वॉक प्लस रनिंग दे रखा है, देखिए ये, और दोनों तरफ की वॉक ये दे रखी है, आपको बताना है दोनों तरफ की रनिंग। ध्यान से देखिएगा, इस क्वेश्चन को मेरा करने का तरीका क्या रहता है। मैं ना इसे दुगना कर देता हूं, इसे दुगना करने से क्या फायदा होता है, ये दो बार आ जाता है, और उसमें से ना ये घटा देता हूं, ये क्या है दो बार वॉक, तो ये मिल जाता है। मेरा करने का तरीका यही रहता है। तो मैंने इसका दुगना करा, देखिए दुगना मैं किस तरीके से करूंगा ध्यान से देखना। अट्ठारह और सौ, ठीक है, 18 में से 12 गया तो 6, 100 में से 20 गया तो 80, 6 80, ठीक है। 6 80 को अगर आप कन्वर्ट करते हैं तो 80 में से 60 गया तो 7 हो गया वो, 7 20, 7 20 कहां पर है, 7 20 है आपका यहां पर, ये रहा 7 घंटे 20 मिनट, तो ये मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, 7 घंटे 20 मिनट मेरा आंसर आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, ध्यान से देखिएगा। दो बस स्टार्ट करती हैं 5 मिनट के अंतराल पे 10 की स्पीड से प्रति घंटा। 5 मिनट का मतलब होता है कितना, 5 मिनट का मतलब हो गया 5/60, ठीक है, और 5 मिनट 10 की स्पीड से 5 मिनट में, तो 5/60 इंटू 10, तो 5/6 हो गया डिस्टेंस। ठीक है, दो बस यहां से जा रही हैं, दूसरी डायरेक्शन से एक चीज आ रही है, ठीक है, जो उन्हें 3 मिनट के अंतराल पे मिलती है। 3 मिनट का अंतराल का मतलब हो गया 3/60। ये डिस्टेंस है, ये टाइम है, और ये बराबर हो गया 10 प्लस एक्स के। 10 प्लस एक्स इसलिए क्योंकि ये 10 की स्पीड इसकी है, एक्स की स्पीड इसकी है, ये सॉल्व करना पड़ेगा मेरे को। ठीक है, तो 10 आ गया 50/3, 50/3 का मतलब होता है 16 सही 2/3। अब सॉल्व कितनी तेज कर रहा हूं मैं, ये देखिए, 60 ऊपर जाएगा, 6 नीचे, 6 कटा 60 से 10 आ गया, 50/3 आ गया, 16 2/3 आ गया, 10 यहाँ पर है तो 6 सही 2/3 बचा। सब चीजें हो जब पाएंगी, लेकिन जब कॉन्सेप्ट पता होगा, कॉन्सेप्ट नहीं पता तो किसी काम का नहीं है। आगे बढ़ते हैं, कैश डिफरेंस दे रखा है सेलिंग प्राइस में दो वस्तुओं को जिसे 4% और 8% मुनाफे पर बेचा, उसका अंतर है 3 रुपए। ठीक है, अब अंतर अगर 3 रुपए है, अब हम ना मैक्सिमम बच्चे ये कैलकुलेट करने लग जाते हैं 4% 8% अंतर है, 4% का वैल्यू हो गई 300% इतना। पहले क्वेश्चन तो पढ़िए, देखिए ध्यान से क्या पूछा है, इनका अनुपात, अनुपात क्या होगा सेलिंग प्राइस का, 104 108, तो ये 104 को भाग करना चाहिए, नहीं कर रहा, ये कर रहा है, ये कर रहा है, ये कर रहा है। दूसरे वाला 108 को भाग करना चाहिए, ये कर रहा है, ये नहीं करेगा, ये नहीं करेगा। बी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, केवल सेलिंग प्राइस का अनुपात पूछा है और वो मैंने लिखा नहीं है, बिना लिखे सॉल्यूशन किया आपके सामने। ठीक है, आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये 600 रुपए की राशि उधार ली जाती है 6% के हिसाब से, 4 साल बाद मुझे कितना देना होगा, दिमाग लगाइए 24%, तो मेरे को इसका 124% निकालना है। इसको अगर मैं 124 से गुणा करता हूं तो 744 आता है। 744 कहां पर है, सी ऑप्शन में, सी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाता है।
देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है, जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं ना एग्जाम की, किसी से भी करा लेना, लगभग हंड्रेड परसेंट सब बच्चे सही कर देंगे। कुछ एक बच्चे गलत करेंगे तो वो ये कर देंगे कि यहाँ इंटरेस्ट निकाल के आंसर मार्क कर देंगे। कॉन्सेप्ट सबको पता होगा। मॉक क्लासेस कैसे अलग है, आप सॉल्यूशन देखिए, मैंने क्या लिखा इसमें, कुछ नहीं। इसके लिए आपका बेसिक अच्छा होना बहुत जरूरी है। अगर बेसिक अच्छा नहीं है तो आप किस उम्मीद के साथ सोच रहे हैं कि आपकी स्पीड अच्छी हो जाएगी? केवल स्पीड के लिए है मॉक क्लासेस, ठीक है। तो हमने देखा चौबीस, एक सौ चौबीस परसेंट सीधा गुणा किया, आंसर निकाल लिया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन नहीं है आपके सामने, जल्दी से बताइए। दो, चार, आठ और छह की रफ्तार से चलते हैं इतने मिनट के लिए बराबर दूरी, तो डिस्टेंस ट्रेवल बताना है किलोमीटर में। मैं आपकी जगह होता तो मैं क्या करता, पहले मैं ये बताता हूँ। इसका एलसीएम लेता, चौबीस आ गया, चौबीस के हिसाब से ये कितना आएगा बारह, ये कितना आएगा छह, ये कितना आएगा तीन, ये आएगा चार, बारह छह अठारह, तीन इक्कीस, चार पच्चीस। एक सेकंड हो जाइए, बारह छह तीन और चार, ठीक है। एक सेकंड हो जाइए, मैं देखता हूँ कुछ गड़बड़ लग रही है मेरे को। दो चार छह, कुछ गड़बड़ है, रुक जाइए मैं बताता हूँ गड़बड़ क्या है। क्वेश्चन में गड़बड़ है, ये ये नहीं लेना आपको, एट वाला नहीं लेना, ठीक है, एट वाला नहीं लेना है आपको, क्वेश्चन में ये गड़बड़ है, एट वाला नहीं है, दो चार और छह है केवल, तभी आंसर नहीं आ रहा था। दो चार छह का एलसीएम लेते हैं, बारह आ गया, बारह के हिसाब से ये कितना हो गया छह तीन नौ दो ग्यारह, ग्यारह की वैल्यू देखिए छह तीन नौ और दो ग्यारह, ये टाइम का अनुपात आ गया। ग्यारह की वैल्यू कितनी है पचपन, पांच गुना, तो छह की वैल्यू कितनी हो गई तीस, तीस का मतलब है आधा घंटा, आधा घंटा चला दो की स्पीड से, कितनी दूरी हो गई एक किलोमीटर, एक पहली एक दूसरी एक तीसरी, तीन आंसर हो गया, तीन मेरा आंसर आ गया, डी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने। देखिए एक एक बच्चे में काबिलियत है कि वो बिना पेन के बहुत कुछ कर सकता है, सब कुछ नहीं, सब कुछ मैं भी नहीं कर सकता, पर बहुत कुछ कर सकता है। आप बेमतलब में अपना घर पे समय वेस्ट करते हैं लिख लिख के लिख लिख के, जब आपको पूरा आ गया ना, मॉक टेस्ट में उतरने से पहले इन क्लासेस के थ्रू जाइए। अगर आप बैच नहीं खरीद सकते हैं तो पीडीएफ मैंने आपको दे रखी है, पीडीएफ आपके लिए फ्री अवेलेबल कराई है मैंने, आप पीडीएफ से ही करिए।
अपना समय लगाइए, ठीक है, कि मेरे को इतने घंटे में इतने क्वेश्चन करने, एक घंटे में मेरे को पचास क्वेश्चन करने, उस हिसाब से करिए। पर मॉक टेस्ट में उतरने से पहले इस तरीके से रूबरू होके जरूर जाइए, बहुत फायदा मिलेगा। अब यहाँ मैं देखता हूँ नौ ये हो गया, नौ में से चार गया पांच, पांच आएगा वाई स्क्वायर के सामने और वो भी प्लस का, केवल एक ही ऑप्शन है डी ऑप्शन, डी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। चार हजार रुपए की राशि हर साल के शुरुआत में लगाई जाती है पांच परसेंट के हिसाब से, तो दूसरे साल के आखिर में कितनी राशि मिलेगी? ध्यान से समझना, मेरे पास चार हजार रुपए थे, पांच परसेंट इंटरेस्ट हो गया दो सौ रुपये, बयालीस सौ रुपये हो गए। ठीक है, पर अगले साल दोबारा से चार हजार मैंने ऐड करे, बयासी सौ रुपये हो गए, एटी टू हंड्रेड। एटी टू हंड्रेड का अगर मैं पांच परसेंट निकालता हूं तो कितना होता है, चार सौ दस रुपये हो जाता है। तो बयासी सौ और चार सौ दस, छियासी सौ दस, छियासी सौ दस कहां पर है, यहां पर है। डी ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। अब बैच लेने का उसी को ही फायदा है जो मेरे ये सॉल्यूशन समझ सकता है। ठीक है, क्योंकि पता है क्या है, मैक्सिमम बच्चे इस चीज पे कभी गौर ही नहीं करते हैं कि यार हमारा सॉल्यूशन पेपर ओरिएंटेड चल भी रहा है या फिर हमें कॉन्सेप्ट ही आता है। और अगर आपको चीजें आती हैं तो आपको ये समझ अगर आए कि भाई मैंने जो बात बोली, तो आपको वाकई में खुद ही महसूस हो जाएगा कि यार वाकई में हमें करना चाहिए ऐसे भी। बैच लेना लें, पर ये तो जरूर ट्राई करना चाहिए घर पे कि यार किसी चैप्टर को मैं लेके बैठ गया, चलो मैं आधा घंटे में कितने क्वेश्चन कर लेता हूँ, कितनी जल्दी जल्दी करता हूँ। क्या मेरे ब्रेन को वो आदत है या मेरे ब्रेन को पैसिव रहने की आदत है और सीधा मॉक टेस्ट में कूदने की, और जहाँ ब्रेन एकदम बहुत ज़्यादा यूज होता है और वो प्रेशराइज हो जाता है और उस वजह से वो परफॉर्म नहीं कर पाता है। तो जो परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस एबिलिटी है वो हम आपको यहाँ पर दे रहे हैं, इस बैच के थ्रू बिल्ड कराने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे है ये पैंसठ सौ नौ रुपये की राशि है, चार परसेंट कंपाउंड इंटरेस्ट है, दो साल के बाद कंपाउंड इंटरेस्ट कितना मिलेगा, आठ पॉइंट सोलह। पैंसठ सौ नौ रुपए की राशि, आठ पॉइंट सोलह प्रतिशत इंटरेस्ट। ठीक है, आठ पॉइंट सोलह प्रतिशत इंटरेस्ट होगा। अब मुझे ये तो पता लग रहा है कि इंटरेस्ट अगर पूछा है तो ये दोनों इंटरेस्ट तो नहीं हो सकते, क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है, कितना ब्याज होगा। दो ऑप्शन बचे आपके सामने, ये और ये, इन दोनों में से कोई आंसर है। ध्यान से बात समझना, इन दोनों में से कोई ना कोई आंसर है। ठीक है, अब मैंने आपसे बोला कि भाई अब आप आंसर कैसे मार्क करने वाले हो, कोई तरीका है आपके पास? अपने दिल से पूछिएगा कि कोई तरीका आपके सामने आ रहा है। अगर आप थोड़ा सा लॉजिक लगाएं, मैं आपकी जगह होता तो मैं क्या करता, देखिए मैं ये बताता हूँ, ये आठ है, ये पैंसठ है, अगर मैं आठ को पैंसठ से गुणा करता हूं केवल, तो मेरे को क्या मिलता है, आठ छह अड़तालीस, चार सौ अस्सी, आठ पंजे चालीस, ठीक है, तो पाँच सौ बीस मिल जाता है। पाँच सौ बीस से ऊपर मेरा आंसर आने वाला है, पाँच सौ बीस से ऊपर ये तो नहीं है, ए ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। कुछ बच्चे कहेंगे सर डीएस लगा लेते हैं, डीएस कैसे लगा लेते हैं, डीएस का कॉन्सेप्ट भी तो पता होना चाहिए आपको। जब ऊपर नीचे एक जैसे अंक हैं तो यहाँ पर डीएस नहीं लगता है, क्योंकि दोनों का अंकों का योग एक ही रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है ये, राजेश दुगना अच्छा काम करता है विशाल से मिलकर। देखिए मैं ये बोलता हूँ राजेश की एबिलिटी दो हो गई, विशाल की एक हो गई। एफिशिएंसी जो आप लिखते हैं, क्या लिखने की जरूरत है, सीधा नजर आ रहा है। दो और एक तीन हो गया, तीन को मैं अट्ठाईस से गुणा करता हूँ क्योंकि अट्ठाईस दिन में काम पूरा किया, चौरासी हो गया। और विशाल अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, चौरासी दिन में, क्योंकि विशाल की एफिशिएंसी एक थी। आप भी इस क्वेश्चन को बिल्कुल कर लेते, आप लिखते पहले दो एक, फिर आप करते तीन इंटू अट्ठाईस, फिर आप करते डिवाइड बाय वन, फिर चौरासी करते। छोटी छोटी चीजें मैं आपके बता रहा हूँ, छोटी छोटी चीजें। और जब छोटी छोटी चीज देखें, पेपर में मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चन छोटे ही आते हैं, जिनकी क्वांटिटी ज्यादा होती है, मुश्किल क्वेश्चन कम आते हैं। अगर आपने छोटे क्वेश्चन पे समय बचा लिया, मुश्किल क्वेश्चन के लिए समय अपने आप बच जाएगा आपके पास, है ना। आगे बढ़ते हैं, बताइए क्या आएगा। मैं आपकी जगह होता तो मैं क्या देखता, मैं बाद में बताता हूं, पहले आप बताइए क्या आएगा, जल्दी से बताइए भाई। Speed mantra में चैप्टर वाइज क्वेश्चन है, ये जो बैच है आपकी मॉक क्लासेस चैप्टर वाइज है वो, और रिकॉर्डेड है। पंद्रह में तीन आ रहा है, इसमें तीन आ रहा है, आंसर में नौ आएगा। इसमें नौ है नहीं है, इसमें नौ है नहीं है, इसमें नौ है नहीं है, इसमें नौ है, आंसर आ गया। अब कोई बच्चा कहता है कि भाई सर मेरे को ना, मेरे को नहीं समझ आता नाइन का मल्टीपल, ये मैं नहीं देख पाता। मैं कहूंगा मेरे भाई बहुत ध्यान से एक बात समझना, तुम अगर नौ का मल्टीपल नहीं देख पा रहे तो पिचहत्तर का डेढ़ गुना तो कर सकते हो। अब वो उसने बोला कि सर मैं पिचहत्तर का डेढ़ गुना भी नहीं कर सकता। मैं कहूंगा पिचहत्तर को तीन से गुणा करके दो से भाग कर सकते हो, ये तो करना पड़ेगा। पिचहत्तर तिया क्या होता है, दो सौ पच्चीस को दो से भाग करो क्या आएगा, एक सौ बारह पॉइंट पांच। पॉइंट भूल जाओ, वन वन टू फाइव देखो, वन वन टू फाइव यहाँ नजर आ रहा है, ये आंसर हो गया आपका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एक पानी की टंकी में दो छेद है, पहले छेद टंकी को आठ मिनट में, दूसरा बारह मिनट में खाली करता है। यदि दोनों मिलके करेंगे कितनी देर में करेंगे, बिना लिखे करेंगे। आठ और बारह का एलसीएम होता है चौबीस, चौबीस के हिसाब से तीन और दो, चौबीस बटे पाँच। चौबीस बटे पाँच का मतलब है चार बारी में जाएगा, चार शेषफल देगा बटे पाँच। चार बारी में जाएगा, चार शेषफल देगा बटे पाँच। बी ऑप्शन मेरा आंसर होगा। कितना मामूली क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है। घर पे बैठ के जब करेंगे ना कहेंगे अरे यार ये भी क्वेश्चन आएगा, पर पेपर में यही क्वेश्चन आप लिख के करते हैं, यकीन मानिएगा। आप इस तरीके से नहीं करते कि आठ बारह है, चौबीस आ गया, तीन आ गया, दो आ गया और चौबीस बटे पांच आ गया। बहुत कम बच्चे करते हैं इस तरीके से। अगला क्वेश्चन है ये, पिचासी की वैल्यू 170 नजर आ रही है मेरे को, 15% का नुकसान है यानी पिचासी है। पिचासी की वैल्यू 170 नजर आ रही है, दो गुना। 115 की कितनी होगी, उसका दुगना यानी 230। 230 कहां नजर आ रहा है, यहां नजर आ रहा है 230। ए ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। कितने लोगों को मेरी बात समझ आ गई है, जल्दी से एमजी टाइप करिए। देखिए ये तरीका है एग्जाम करने का, that's why it is mock classes, ठीक है। क्यों ये नॉर्मल क्लासेस से अलग है वो आपको अभी क्लास देख के पता ही लग रहा होगा। मैंने ये लिखा नहीं है यहाँ पर कि भाई पिचासी परसेंट की वैल्यू एक सत्रह हजार है, मेरे को एक सौ पंद्रह की निकालनी है, या मैं काट रहा हूँ या दुगना कर रहा हूँ, नहीं, ये तो हमने फाउंडेशन में कर लिया ना। फाउंडेशन ही लगाते रहेंगे क्या, पेपर फाउंडेशन के भरोसे निकल जाएगा क्या? बिल्कुल नहीं निकलेगा। अगर आप कोचिंग वाले अगर अपने सॉल्यूशन सीधा पेपर में लिखते रहेंगे लिखते रहेंगे, लिखना नहीं है, छोटे क्वेश्चन में समय बचाइए। आगे बढ़ते हैं। 25 में से 21 मार्क्स आए तो परसेंटेज कितनी होगी, जल्दी से बताइए, जल्दी से, तुरंत आंसर आना चाहिए, लिखेगा नहीं कोई भी बच्चा। इक्कीस बटे पच्चीस, चौरासी परसेंट, कितना मामूली क्वेश्चन है, वाह, ठीक है। पर क्या मामूली क्वेश्चन को दो तीन सेकंड में कर पाए? कुछ बच्चों ने दो तीन में भी किया, किसी ने पांच में, किसी ने सात में, किसी ने दस में, सबने सही किया है। पर सबका सिलेक्शन नहीं होगा, जल्दी वाले का होगा, क्योंकि जल्दी वाले को और क्वेश्चनों के लिए समय मिलेगा। बताइए जल्दी से क्या आंसर आएगा, जल्दी से तुरंत बताना एचसीएफ क्या आएगा। मैं दोनों में अंतर देखता हूं, अगर मैं दोनों में अंतर देखता हूं तो कितना नजर आ रहा है, 400 में से 7 गया, 393, 393 नजर आ रहा है।
393 इनमें से किससे भाग हो सकता है? काम खत्म हो गया, ये गया, ये गया, ये गया, केवल एक ऑप्शन है ये, सी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। और ये मैं लिखता नहीं, ये आपके लिए लिखा है मैंने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 11 नहीं आएगा, 11 नहीं आएगा, ये 11 से भाग नहीं हो रहा है। अगला क्वेश्चन है ये, एक बहुभुज है जिसकी एक्सटीरियर एंगल बाहर वाला कोण 10 डिग्री का है। अब हमें पता है बाहर वाले कोण का पूरा योग 360 होता है, 10 से भाग करेंगे 36 आ जाएगा, 36 भुजाएं हो जाएंगी। 36 भुजाएं कहाँ पर है? यहाँ पर है। इसके लिए भी आप लिखते रहते हैं। अब मान लेते हैं उसने तो एक्सटीरियर एंगल दे दिया, इंटीरियर दे सकता था 170, फिर आप 180 माइनस 170 लिखते हैं, फिर 10 लिखते हैं, 10 से 360 बटे 10 लिखते हैं, फिर 36 निकालते हैं, फिर आंसर निकालते हैं। पर लिखने की जरूरत नहीं है, मामूली क्वेश्चन है। आज मैंने पूरी क्लास में मामूली क्वेश्चन लिए हैं। और ये जो बैच है ना, इस बैच में SSC के पिछले 3 साल के, चाहे वो cgl प्री हो, cgl main, CHSL, MTS, CPO, CDS, इसके क्वेश्चन कराए हैं मैंने। यहाँ तो रेलवे के क्वेश्चन लिए मैंने, बहुत हल्के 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 हल्के, पर बैच में ऐसे हल्के क्वेश्चन नहीं है आपके, ठीक है। नहीं है मतलब हल्के क्वेश्चन है, मतलब कम है, ये बहुत हल्के क्वेश्चन है। ध्यान से देखिए, 2 नंबर का अनुपात ये है, एचसीएफ ये है, एलसीएम कितना होगा? अगर आपने कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ा तो सीधा आंसर आ जाएगा। 16 इंटू दो इंटू एक, बत्तीस आंसर हो गया। सी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन आपका आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं, इसकी माध्यिका बतानी है क्या होगी। माध्यिका यानी मीडियन। मीडियन क्या होता है, देखिए हमने पढ़ा है इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाओ। पहले तो मैं टर्म देखता हूं, 4 4 8 3 11। 11 का मतलब हो गया 11 प्लस 1 बारह बटा दो, यानी छठी टर्म। छठी टर्म कौन सी नजर आ रही है? 3 2 5 और 1 6। तो क्या कुछ लिखने की जरूरत है? जी नहीं, बिल्कुल भी लिखने की जरूरत नहीं है, ऑब्जर्व करने की जरूरत है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ये सरफेस एरिया। सरफेस एरिया क्या होता है? 4 पाई आर स्क्वायर. तो चार दूनी चार इंटू बाईस into R square, R square कितना है? 2। तो 2 का स्क्वायर हो गया 4, 4 चौक हो गया 16, 16 इंटू बाईस बटा सात, नीचे तो 7 आएगा, ऊपर 16 इंटू बाईस आएगा, जो ये नहीं हो सकता ये होगा। ए ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। वही चीज जो हम नोटबुक में लिखते थे तो लिख नहीं रहे, हम वर्बल सॉल्यूशन कर रहे हैं। पूरी क्लासेस में, मॉक क्लासेस में 80% सॉल्यूशन आपके वर्बल हैं इस तरीके से। अगर आपको लगता है कि मैं इस तरीके से चीजें समझ सकता हूँ, मेरे लिए यूजफुल हो सकती हैं, मैं एग्जाम में कर सकता हूँ, तो ही ये बैच आपके काम का है, अदरवाइज काम का नहीं है। पूरा प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस लेकिन इस तरीके से है, मॉक क्लासेस है, ठीक है, इसमें आपका भी एक्टिव रोल है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, 2.56 बार। अब मेरे को नजर आ रहा है दो, देखिए मेरे को किस तरीके से नजर आ रहा है, दो अलग से, छप्पन बटा निन्यानवे अलग से। क्या मुझे कोई नजर आ रहा है यहाँ पर? मेरे को कोई भी ऑप्शन नजर नहीं आ रहा, इसका मतलब क्वेश्चन गलत है। यहाँ 99 होना चाहिए था तब जाके ये आंसर होता, तो रॉन्ग क्वेश्चन मैं कहूंगा, ठीक है, ये रॉन्ग क्वेश्चन है आपका। आज जो मैंने शिफ्ट ली है, देखिए आज की शिफ्ट खत्म हो गई है, आरआरबी सीबीटी 2 की 19 तारीख की शिफ्ट थर्ड ली है मैंने, ठीक है। उसमें मैंने speed mantra mock classes का एग्जाम्पल आपको दिया है कि मॉक क्लासेस का मतलब क्या है। जो बैच मैंने लॉन्च किया है, जो मॉक क्लासेस का बैच लॉन्च किया है वो SSC स्पेशल है, जिसके अंदर cgl, CHSL, MTS, CPO, CDS इन सब के क्वेश्चन है और cgl मेंस लेवल तक के क्वेश्चन है, जिन्हें हमने इसी तरीके से करने की कोशिश करी है। उम्मीद करता हूं आज की ये क्लास आपको पसंद आई होगी। 40 के करीब क्वेश्चन हमने आज की क्लास में किए हैं, जो मैक्सिमम क्वेश्चन सिंपल ही थे, पर सिंपल को हमने बहुत ही सिंपल बना के किए, और यही काम है इस मॉक क्लासेस का। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा मॉक क्लासेस।